हरे कृष्णा। श्रीमद् भागवत गीता अध्याय सात, श्लोक नंबर पंद्रह। न मां दुष्कृतिनो मूढाः प्रपद्यन्ते नराधमः। मायया परिहितज्ञाना आसुरं भावमाश्रितः। न मां दुष्कृतिनो मूढाः प्रपद्यन्ते नराधमः। मायया परिहितज्ञाना आसुरं भावमाश्रितः। अनुवाद और तात्पर्य श्रील प्रभुपाद के द्वारा श्रील प्रभुपाद की जय। अनुवाद है, जो निपट मूर्ख है, जो मनुष्य में अधम है, जिनका ज्ञान द्वारा या जिनका ज्ञान माया द्वारा हर लिया गया है तथा जो असुरों की नास्तिक प्रकृति को धारण करने वाले हैं, ऐसे दुष्ट मेरी शरण ग्रहण नहीं करते। तो भगवान श्री कृष्ण इस श्लोक में बताते हैं कि कौन सा चार प्रकार के लोग हैं जो भगवान के शरण ग्रहण नहीं करते। तो हम देखते हैं कि समाज में जो है बहुत प्रकार के लोग हैं जो भगवान कृष्ण के बारे में जानते हुए भी कि भगवान कृष्ण की बहुत लोग भक्त हैं और आराधना करते हैं, तो फिर भी वो उनके प्रति बिल्कुल भी आकृष्ट नहीं होते, जबकि कृष्ण बहुत आकर्षक है, सर्व आकर्षक है। इसका क्या कारण है? क्योंकि वो इन चार कैटेगरी में से एक कैटेगरी में आते हैं। जैसे कि फर्स्ट मनुष्य में, फर्स्ट जो निपट मूर्ख है, मूढ़ाः, भगवान ने कहा मूढ़ाः। दूसरा कहा है नराधमाः, अर्थात मनुष्य में अधम है। फिर तीसरा कहा है मायया अपहृत ज्ञान, जिनका ज्ञान माया द्वारा हर लिया गया है। और चौथा है आसुरम भावमाश्रितः, असुरों के नास्तिक प्रकृति को धारण किया हुआ। ऐसे लोग भगवान कृष्ण के शरण में नहीं आते। तो तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद जी इसकी बहुत सुंदर व्याख्या करते हैं। भगवत गीता में यह कहा गया है कि श्री भगवान के चरण कमलों की शरण ग्रहण करने से मनुष्य प्रकृति के कठोर नियमों को लांघ सकता है। प्रकृति के कठोर नियमों को या सतोगुण, रजोगुण, तमोगुणों को लांघना अत्यंत कठिन है।
और लेकिन कोई भी व्यक्ति जब भगवान कृष्ण के शरण ग्रहण करते हैं, वो इनको सरलता से लांग सकते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने पूर्ववर्ती श्लोकास में भी ये बताया है। यहाँ पर यह प्रश्न उठता है कि तो फिर विद्वान, दार्शनिक, वैज्ञानिक, व्यापारी, शासक तथा जनता के नेता सर्वशक्तिमान भगवान श्री कृष्ण के चरण कमलों की शरण क्यों नहीं ग्रहण करते? भौतिक भौतिक दृष्टि से वो लोग बहुत व्यक्तियों को इम्प्रेस करते हैं, वैज्ञानिक बनते हैं या कोई नेता बनते हैं, कोई दार्शनिक बनते हैं, विद्वान या कोई बहुत बड़े बिजनेसमैन, एंटरप्रेन्योर बनते हैं, फिर भी वो भगवान के शरण ग्रहण क्यों नहीं करते? क्योंकि अगर कोई मान लीजिए यश यश कमाते हैं या बहुत बड़ा बिजनेस है, किसी ने बिजनेस शुरू किया, वो बिजनेस डूब जाता है ना, पैसा डूब जाता है। लेकिन कई लोग हैं जो बिजनेस शुरू करते हैं, एकदम फ्लरिशिंग होते हैं और वो मिलियनर्स बन जाते हैं। तो इसका मतलब है कि उन्होंने पुण्य एकत्रित किया है, तभी वो धनवान है। या कोई विद्वान है, पुण्य एकत्रित किया है, कोई यशस्वी है, जैसे फिल्म एक्टर एक्ट्रेसेस बहुत यशस्वी या फेमस हो जाते हैं, तो या कोई जैसे क्रिकेट खेलने वाला या कोई प्लेयर, तो इसका मतलब वो पुण्यवान है, लेकिन उनके पास कौन सा पुण्य है? भोग उन्मुखी पुण्य है। यानी उन लोगों ने भगवान कृष्ण से रिलेटेड कोई भी जो है कार्य किया नहीं है, जो भक्ति उन्मुखी पुण्य, भक्ति उन्मुखी पुण्य के बिना कोई भी भगवान की भक्ति में जो है पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। ये बहुत गूढ़ तत्व है। भोग उन्मुखी पुण्य ये हुआ जैसे कि आपने अनाथालय खोल दिया, वृद्धाश्रम खोल दिया, हॉस्पिटल्स खोल दिया, तो ये भोग उन्मुखी पुण्य है। इन पुण्यों के बल पर आप स्वर्ग जाएंगे और <clears throat> स्वर्ग में भोगने के बाद जब मनुष्य योनि मिलेगा तो धनवान, यशस्वी आदि बनते हैं। लेकिन अगर कोई जैसे भगवान कृष्ण के मंदिर बनाने में डोनेट किया या भगवान के भक्त लोग प्रचार करते हैं, उसमें जैसे प्रसादम का कोई पैसा दे देते हैं, धन दान देते हैं, कोई आ, कोई ऑर्गेनाइजेशन जैसे कोई ऑर्गेनाइज करने में या कोई हॉल बुक करने में, तो ऐसे जो होता है ये भक्ति उन्मुखी पुण्य होता है। सिर्फ दान ही नहीं, अगर आप मंदिर गए और भगवान का दर्शन किया, आरती अटेंड किया, वो भी भक्ति उन्मुखी पुण्य है। या इतना नहीं, आप मंदिर भी नहीं जाते हैं मान लीजिए, तो मान लीजिए रथ यात्रा निकला है सड़कों में से, तो वो सड़कों में जो रथ यात्रा निकला है उसमें आपने भगवान को प्रणाम कर दिया या जगन्नाथ का प्रसाद ले लिया या एक रुपया चढ़ा दिया, वो भी भक्ति उन्मुखी पुण्य है। या आपके किसी फ्रेंड ने बहुत फोर्स किया तो आप किसी प्रामाणिक वैष्णव के भगवत कथा में चले गए, तो आजकल तो बहुत ऑनलाइन क्लासेस होती है तो आप उसको सुनते हैं तो ये भी भक्ति उन्मुखी पुण्य में काउंट होगा। तो इससे भक्ति में आ, हम आ, आ सकते हैं लेकिन भोग उन्मुखी पुण्य से जो है वो ख़त्म हो जाता है भोगने के बाद। भक्ति उन्मुखी पुण्य हमें हमेशा काम आता है। तो बड़े बड़े जननेता विभिन्न विधियों से विभिन्न योजनाएँ बनाकर अत्यंत धैर्यपूर्वक जन्म जन्मांतर तक प्रकृति के नियमों से मुक्ति की खोज करते हैं। किंतु यही, यदि वही मुक्ति भगवान के चरण कमलों के शरण ग्रहण करने मात्र से संभव हो तो ये बुद्धिमान तथा श्रमहील मन, श्रमशील मनुष्य इस सरल विधि को क्यों नहीं सपनाते अपनाते? जैसे बहुत सारे वैज्ञानिक है तो वो अपना पूरा जीवन रिसर्च में लगा देते हैं कि कोई भौतिक वस्तु का फैसिलिटी वो बढ़ा दे। तो इस प्रकार से वो या कोई नोबेल प्राइज़ जीत ले या ऐसा विद्वान दार्शनिक ऐसा। तो वो लोग कितना धैर्यपूर्वक कोई भी भौतिक अचीवमेंट्स के लिए भी आपको बहुत धैर्य की आवश्यकता होती है, उत्साह की आवश्यकता होती है। आसपास के मैक्सिमम लोग ईर्ष्यालु होते हैं तो आपको सेल्फ मोटिवेशन की आवश्यकता होती है। तो ऐसे तपस्या वो लोग भी करते हैं, राइट? तो उस तप, वो तपस्या का फल क्या होता है कि मान लीजिए वो बहुत बड़े बिजनेसमैन बन गए, लेकिन वो धन एक रुपया भी अपने साथ नहीं लेके जा सकते हैं, राइट? तो उनका कर्म ही उनके साथ जाएगा। तो इतना श्रम जो उसमें लगाते हैं, और जैसे बहुत वैज्ञानिक लोग कि हम इस लोक में जाए उस लोक में जाए तो चंद्रमा में जाए, इसमें जितना वो श्रम लगा रहे हैं उतना श्रम अगर वो भक्ति में लगा दे तो उन भगवत धाम जा सकते हैं। तो ऐसा क्यों नहीं करते हैं? इसका उत्तर भगवान कृष्ण ने इस श्लोक में दिया है कि चार प्रकार के जो व्यक्ति है, तो एक्चुअली मनुष्य में अधम है, मूर्ख है, माया में एकदम, माया से एकदम ज्ञान उनका हरण कर लिया गया है, और आसुरिक है, आसुरिक नास्तिक प्रकृति के हैं, वो नहीं आते हैं। गीता इसका उत्तर अत्यंत स्पष्ट शब्दों में देती है कि समाज के वास्तविक विद्वान नेता यथा ब्रह्मा, शिव, कपिल, कुमारगण, मनु, व्यास, देवल, असित, जनक, प्रहलाद, बलि तथा उनके पश्चात मध्वाचार्य, रामानुजाचार्य, चैतन्य महाप्रभु तथा बहुत से अन्य श्रद्धावान दार्शनिक, राजनीतिज्ञ, शिक्षक, विज्ञानी आदि है, जो सर्वशक्तिमान परम पुरुष के चरणों में शरण लेते हैं। तो ये कोई साधारण व्यक्ति नहीं है। अभी जो प्रेजेंट में जो वैज्ञानिक है या बहुत विद्वान कोई नेता भी है, तो उनसे आ, उन, इन लोगों की जो भी बुद्धि है या वो भगवान ब्रह्मा से या भगवान शिव से मान लीजिए उनके चरण की धूलकना के समान भी नहीं है, लेकिन फिर भी भगवान ब्रह्मा कृष्ण के शरण ग्रहण करते हैं, भगवान शिव कृष्ण के शरण ग्रहण करते हैं। कपिल कपिल मुनि, कुमारगण या बड़े बड़े आचार्य जो रामानुजाचार्य, मध्वाचार्य, सब लोगों ने अपने आदर्श के द्वारा यही सिखाया है कि कैसे हमें भगवान के शरण ग्रहण करना चाहिए और यही हमारे जीवन का परम उद्देश्य होना चाहिए। किंतु जो लोग वास्तविक दार्शनिक, विज्ञानी, शिक्षक, प्रशासक आदि नहीं हैं, किंतु भौतिक लाभ के लिए ऐसा बनते हैं, वे परमेश्वर की योजना या पथ को स्वीकार नहीं करते हैं। आप देखिए, जो लोग परमेश्वर के योजना को स्वीकार करते थे, परमेश्वर के पथ को स्वीकार करते हैं, भगवान की भक्ति करते हैं, तो वो लोग बहुत पावरफुल होते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल जैसे पहले जो अस्त्र शस्त्र जैसे चलाते थे गुरु लोग सिखाते थे तो एक मंत्र से ही वो अस्त्र अस्त्र को बुला लेते थे, क्योंकि अस्त्र शस्त्र भी पर्सनैलिटीज है। और ब्रह्मास्त्र जैसे किसी को मारना है तो हज़ारों के बीच में भी वो व्यक्ति है तो उसी व्यक्ति को मारेगा जिसके नाम पर वो ब्रह्मास्त्र छोड़ा गया। लेकिन आजकल आप बॉम्ब <laughs> किसी एक को मारना है तो बॉम्ब गिरा देते हैं और बहुत लोग इनोसेंट पब्लिक मर जाते हैं। तो ऐसा जो है भगवान के साथ उनके जुड़े रहने के कारण ही वो लोग बहुत बुद्धिमान और शक्तिशाली थे। क्योंकि आजकल के जो जनरेशन है, इसमें नास्तिकता पाया जाते हैं, भगवान के प्रति श्रद्धा नहीं है तो इस कारण से जो है उनकी शक्ति भी सीमित है और वो हमेशा भौतिक चीज़ों के लिए ही लगे रहते हैं। उन्हें ईश्वर का कोई ज्ञान नहीं होता, वे अपनी सांसारिक योजनाएँ बनाते हैं और संसार की समस्याओं को हल करने के अपने व्यर्थ प्रयासों के द्वारा स्थिति को और जटिल बना लेते हैं। तो ये भौतिक जगत में कोई भी वस्तु हो, वो आपको जितना सुख देंगे उतना दुख भी देगा। जैसे मान लीजिए आपका मोबाइल फ़ोन ही है तो वो आपको सुख देता है लेकिन दुख भी देता है। जैसे पेरेंट्स को ये सुख है कि आजकल बच्चे को इतना संभालना नहीं पड़ता, मोबाइल पकड़ा दो तो बैठे रहते हैं <laughs> या मोबाइल पकड़ा दो खाना खिला देते हैं। लेकिन बच्चे उसी मोबाइल के थ्रू अपना बचपन खो देते हैं और कितना कुछ जो है उस मोबाइल में देख लेते हैं और जिससे उनका जो है बुद्धि दूषित हो जाता है। तो ये भी दुख उनको फिर पेरेंट्स को झेलना पड़ता है। या मोबाइल की लत लग जाती है तो दिन में पाँच पाँच घंटा वेस्ट हो जाता है, जिसमें वो कुछ और अच्छा कर सकते थे या अपने जो भी कार्य है उसमें फोकस कर सकते थे। तो ये सब भी है। और मान लीजिए आपका मोबाइल चोरी हो गया या आपका कुछ भी इश्यू हो गया तो एक दो दिन के बिना भी अभी लोगों को मोबाइल के बिना रहना मुश्किल है। तो इस प्रकार से जैसे कोई भी संबंध भी हम भौतिक संबंध की बात कर रहे हैं कि भौतिक संबंध में अगर कोई सुख है तो उतना ही दुख भी मिलता है। तो इस भौतिक जगत में ऐसा नहीं है कि सुख ही सुख मिलेगा। तो इसीलिए वो जो व्यक्ति को ईश्वर का कोई ज्ञान नहीं है, वे अपनी आ, कोई कोई सांसारिक योजनाएँ, प्लानिंग वगैरह बनाते हैं और बाद में और जटिल लाइफ बना लेते हैं, खुद का लाइफ और जटिल बनाते हैं।
लेकिन जो हमारे वैदिक कल्चर है वो है सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग। तो सिंपल लिविंग का मतलब है कि इतना सरल जीवन जीना, प्राकृतिक जीवन जीना, जिससे हमारा मन में सही प्रभाव पड़े और शरीर भी हेल्दी रहे। और साथ ही साथ जैसे कि हाई थिंकिंग का मतलब है कि भगवान की भक्ति करें, भगवान की भक्ति करें और भगवान की जो भक्ति करते हैं उनमें समस्त देवताओं के सद्गुण प्रवेश करते हैं। तो अगर सभी लोग समाज में भगवान के भक्त बन जाए तो बहुत सदाचारी बनेंगे, क्रोध को नियंत्रण करना आएगा, काम क्रोध लोभ मोह मात्सर्य को नियंत्रण कर सकते हैं और इस प्रकार बहुत सुंदर समाज बन सकता है, करप्शन फ्री समाज बन सकता है। भगवान के प्रति कोई भी श्रद्धा नहीं है और भगवान का कोई डर नहीं है, इसीलिए व्यक्ति करप्शन करते हैं, लोगों का मर्डर करते हैं या चोरी करते हैं या लोगों को ठगते हैं, लेकिन एक भक्त ऐसा नहीं करते हैं। तो चूँकि भौतिक शक्ति इतनी बलवती है, इसलिए वह नास्तिकों की अवैध योजनाओं का प्रतिरोध करती है और योजना आयोगों के ज्ञान को ध्वस्त कर देती है। तो प्रकृति भी रिप्लाई करते हैं। अगर प्रकृति पर कंट्रोल करना चाहते हैं भौतिक जो भी विद्वान लोग हैं या वैज्ञानिक है, तो फिर प्रकृति उसके विरुद्ध अपना प्रतिक्रिया भी दिखाते हैं। तो नास्तिक योजना निर्माताओं को यहाँ पर दुष्कृतिनः कहा गया है। भगवान क्या बोलते हैं, ये लोग दुष्ट होते हैं जो भगवान की भक्ति नहीं करते हैं और हमेशा जो है प्रकृति पर प्रभुत्व जताने में लगे रहते हैं, तो ये इनको कहा गया है दुष्कृतिना। जैसे कि बहुत लोग ऐसे सोचते हैं कि पशु पक्षी को जीवित रहने की कोई ज़रूरत नहीं है, आ, हमारे भोग के लिए उनका भग, उनको भगवान ने बनाया, या वृक्ष वृक्ष सब काट देते हैं और वृक्ष को, लेकिन वृक्ष भी बनाया भगवान ने, पशु पक्षी बनाया, भले ही कीड़े मकोड़े बनाया है, सब एक दूसरे पर डिपेंडेंट है और सबको जीने का अधिकार है। तो अगर कोई इसके विपरीत करते हैं और भगवान के, जैसे कोई राजा है, राजा का ये मतलब नहीं है कि वो सिर्फ वोट पाने के लिए मनुष्य की सेवा करे। राजा का मतलब है वो जो पहाड़ पर्वत जो ट्रीज है उसकी भी रक्षा करे, नदी नदी की भी रक्षा करे कि पोल्यूशन ना हो। तो ये राजा राजा सबकी रक्षा करते हैं, सब उनके प्रजा होते हैं। लेकिन नास्तिक होने के कारण आ, वो गलत योजना बनाते हैं जो ईश्वर विरोधी है। तो इसलिए इनको भगवान कहते हैं दुष्कृतिनः, मतलब दुष्टजन। कृति का अर्थ पुण्यात्मा होता है। नास्तिक योजना निर्माता कभी-कभी अत्यंत बुद्धिमान और प्रतिभाशाली भी होता है, क्योंकि किसी भी विराट योजना के लिए चाहे वो अच्छी हो या बुरी, बुद्धि की आवश्यकता तो होती है। भले ही कोई नास्तिक हो लेकिन बहुत बुद्धिमान भौतिक चीज़ों में वो हो सकता है। लेकिन नास्तिक की बुद्धि का प्रयोग भगवान कृष्ण की योजना का विरोध करने में होता है। परमेश्वर की योजना का वो लोग विरोध करते हैं, इसलिए नास्तिक योजना निर्माता को दुष्कृति कहा, कहा गया है, जिससे सूचित होता है कि उसकी बुद्धि तथा प्रयास उल्टी दिशा की ओर होती है। मतलब सीधी दिशा ये है कि हम भगवान के अंश हैं तो भगवान की सेवा में हमें अपनी बुद्धि लगाना चाहिए, क्योंकि हमें जो बुद्धि मिला है वो भगवान से ही प्राप्त हुआ है। लेकिन क्या करते हैं, भगवान से प्राप्त हुआ बुद्धि का वो लोग दुरुपयोग करते हैं और भगवान से ही विरोध करते हैं। तो इस प्रकार से जैसे कि कोई मम्मी पापा के बच्चा है और पेरेंट्स ने उनके लिए सब कुछ किया है, लेकिन वो पेरेंट्स को ही भूल जाते हैं, तो ऐसा बहुत गलत माना जाता है, राइट। तो आप सोचिए हमारा जो है इटर्नल पेरेंट्स जो है भगवान स्वयं है, कृष्ण है। परमेश्वर के प्रति हमारी श्रद्धा नहीं होना और परमेश्वर के प्रति थैंकफुल एटीट्यूड ऑफ ग्रेटिट्यूड नहीं होना कितना आ, बड़ा दुष्ट, दुष्कृति ना जो शब्द यहाँ पे उपयोग हुआ है वो दुष्ट कहा गया है। गीता में यह स्पष्ट कहा गया है कि भौतिक शक्ति परमेश्वर के पूर्ण निर्देशन में कार्य करती है, उसका कोई स्वतंत्र प्रभुत्व नहीं है। जिस प्रकार छाया पदार्थ का अनुसरण करती है उसी प्रकार यह शक्ति भी कार्य करती है। जो भौतिक शक्ति कृष्ण की बहिरंगा शक्ति महामाया माँ दुर्गा देवी स्वतंत्र नहीं है कृष्ण से, वो कृष्ण के अधीन है। समस्त शक्तियाँ और समस्त जीवात्माएं जो है कृष्ण के दास है और वो लोग सेवक सेविका की तरह भगवान की आज्ञा का पालन करते हैं। जैसे कि आ, कोई एक पदार्थ है, मान लीजिए एक चेयर है, तो चेयर का छाया जैसे पड़ता है तो जहाँ जहाँ चेयर हम मूव करेंगे, घुमाएंगे, मान लीजिए इधर से उधर उठा के रख दिया तो छाया उधर चली जाएगी, लाइक that. तो भगवान को फॉलो करते हैं ये शक्तियाँ, ये भौतिक शक्तियाँ। इसलिए जब भौतिक शक्ति को भगवान कहते हैं, भगवान हम पर कृपा करते हैं, ये भौतिक शक्ति भी आ, मेरी शक्ति है, तो इसको लांघना बहुत मुश्किल है, लेकिन कृष्ण की कृपा से इसको लांघना आसान हो जाता है। तो इसमें बताया गया है कि तो भी यह भौतिक शक्ति अत्यंत प्रबल है और नास्तिक अपने अनिश्वरवादी स्वभाव के कारण यह नहीं जान सकता कि वो किस तरह कार्य करती है, ना ही वो परमेश्वर की योजना को जान सकता है। जो नास्तिक प्रकृति को धारण किया है, कृष्ण ने कहा है भक्त्या माम अभिजानाति, तो भगवान श्री कृष्ण को हम भक्ति के अलावा चिंतन से या चैलेंज करके भगवान आप है तो मुझे आके दिखाओ, नहीं जान सकते भगवान को इस तरह से। भगवान को अगर हमें जानना है तो उसके लिए हमें भगवान के शरणागत होना पड़ता है। इसीलिए जो नास्तिक लोग हैं वो परमेश्वर को कभी नहीं जान सकता। परमेश्वर को तो छोड़िए, वो परमेश्वर की जो भौतिक शक्ति है वो किस प्रकार कार्य करती है वो भी नहीं जान सकता।
मोह तथा रजो एवं तमो गुणों में रहकर उसकी सारी योजनाएँ उसी प्रकार ध्वस्त हो जाती है, जिस प्रकार भौतिक दृष्टि से विद्वान, वैज्ञानिक, दार्शनिक, शासक तथा शिक्षक होते हुए भी हिरण्यकशिपु तथा रावण की सारी योजनाएँ ध्वस्त हो गई थी। ये दुष्कृति, ये जो दुष्कृति नहीं, जो दुष्ट है, जैसे कि हिरण्यकशिपु का उदाहरण दिया गया है, रावण और हिरण्यकशिपु से बड़ा तो कोई है नहीं, इतना पूरे पृथ्वी का राज्य था उनके पास लगभग, और इवन देवता के ऊपर भी उनको कंट्रोल था। स्वर्ग तक रावण स्थिति बनाने की प्लानिंग कर रहे थे, और यहाँ तक कि मायावी थे और बहुत शक्तिशाली थे, सुंदर भी थे और बहुत यशस्वी भी थे। तो कोई भी भौतिक जगत में इतना यशस्वी भी नहीं है। थर थर देवता भी कांपते थे, मतलब इतना प्रभावशाली थे। फिर भी उनकी सारी योजनाएँ ध्वस्त हो गई, भगवान के द्वारा मारे गए। तो इसलिए ऐसे लोग दुष्कृति न हैं। और ऐसे दुष्ट चार प्रकार के होते हैं, जिस, जिसका वर्णन इस श्लोक में भगवान कृष्ण देते हैं। तो पहला भगवान कहते हैं मूढ़ा, मूढ़ा मतलब मूढ़, वे जो कठिन श्रम करने वाले भारवाही पशुओं की भांति निपट मूर्ख होते हैं। वे अपने श्रम का लाभ स्वयं उठाना चाहते हैं, अतः वे भगवान को उसे अर्पित करना नहीं चाहते। भारवाही पशु का उपयुक्त उदाहरण गधा है। इस पशु से उसका स्वामी अत्यधिक कार्य लेता है। गधा यह नहीं जानता कि वह हरनिश किसके लिए काम करता है। तो स्वामी क्या करता है, गधे का जो मालिक है वो गधे के सामने एक ऐसे गाजर लटका देता है, थोड़ा ऐसे डंडा ऐसा करके ऐसे गाजर। तो गधा सोचता है मैं एक दो कदम जाऊंगा तो गाजर को खा लूंगा। तो ऐसे वो एक दो कदम जाता रहता है, जाता रहता है और गाजर भी आगे आगे जाता है। फिर शाम को जब आते हैं मा, मालिक, उसी गाजर को जो है आ, खोल कर वो रख देते हैं और नेक्स्ट डे वही गाजर लगाते हैं। तो गधा एकदम गधा होता है, मूर्ख जैसे। तो गधे जैसे कुछ व्यक्ति होते हैं जो इतना परिश्रम करने में लगे हुए हैं कि उनके पास भगवान की भक्ति करने के लिए जरा सा भी समय नहीं है। अगर आप उनसे बात करेंगे तो बोलते कहाँ है, समय नहीं है, ऐसे बोलेंगे। तो लेकिन वो इतना श्रम करेंगे, इतना श्रम करेंगे, लेकिन वो इस श्रम का, जैसे भक्त क्या करते हैं, भक्त भी श्रम करते हैं। अगर एक दूसरा व्यक्ति कोई प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं तो भक्त भी करते हैं उतना काम जो भी इतने भी घंटे का हो, लेकिन उन, उनके उनको समय निकालते हैं, भगवान की सेवा के लिए समय निकालते हैं। लेकिन एक जो मूर्ख होता है वो इसको इसको ये भी नहीं पता है कि ये जो आ, मे, मेरा श्रम है, ये मेरा कर्म है, इसका फल जो है भगवान कृष्ण को अर्पित करने मात्र से मैं बंधन से मुक्त हो सकता हूँ। तो वो चाहता है, वो भगवान के प्रति कोई भक्ति नहीं करते, भगवान को कुछ अर्पित नहीं करते और वो बस कार्य करने में लगे रहते हैं और इसके फलस्वरूप उनका जीवन गधा जैसा हो जाता है। कई आ, मतलब वो कुछ भोग भी नहीं कर पाते हैं।
और गधे की तरह वो जो है बस कार्यरत रहते हैं। वो घास से पेट भरकर संतुष्ट रहता है, जैसे गधा। वो अपने स्वामी से मार खाने के भय से केवल कुछ घंटे सोता है और गधी से बार बार लाट खाने के भय के बावजूद भी अपनी काम तृप्ति को पूरी पूरी करता है। कभी कभी गधा कविता करता है और दर्शन बघाड़ता है, किंतु उसके रेंकने से लोगों की शांति भंग होती है। ऐसी ही दशा उन सकाम कर्मियों की है जो ये नहीं जानते कि वे किसके लिए कर्म करते हैं, वे यह नहीं जानते कि कर्म यज्ञ के लिए है। तो बॉस की डर से बहुत कम सोना, बहुत कम खाना, शरीर को एकदम जूस निकाल देना, जॉब, जूस ऑफ़ बॉडी। और इतना इतना अगर कृष्ण के लिए करे तो कृष्ण तुरंत प्रसन्न हो जाएँगे। कृष्ण को प्रसन्न करना बहुत आसान है, लेकिन एक भौतिक व्यक्ति को प्रसन्न करना बहुत मुश्किल है। और कोई अगर उसी जीवन को ही अपना परम जीवन मान लिया तो उनका मनुष्य जीवन वृथा हो जाता है। उनको बैलेंस करना आना चाहिए कि कितना सोना चाहिए, कितना खाने से वो हेल्दी रहेंगे, कितना सोने से वो हेल्दी रहेंगे। सोने का भी मात्रा अलग अलग होता है। कुछ लोगों को थोड़ा ज़्यादा समय सोने के लिए चाहिए होता है, उनका बॉडी में एनर्जी तभी आता है। कुछ लोग सिर्फ़ दो घंटा सोते हैं तो भी उनके बॉडी में एनर्जी रहता है। तो आइडियली जैसे छः घंटा सोते हैं बहुत सारे लोग तो उनको एनर्जी मिलती है। तो इस तरह से सोने खाने में बैलेंस होना चाहिए। इस तरह से भौतिक कार्य कितना करना चाहिए उस उसमें भी बैलेंस होना चाहिए। यानी कि चौबीसों घंटा हम उसी में लगे हुए हैं और हम भगवान के लिए ज़रा सा भी समय नहीं निकाले हैं, तो फिर हम भी सकाम कर्मियों की तरह बन जा, बन सकते हैं। तो इसको, इनको गधा कहा गया है। और ऐसे व्यक्ति जब कोई कविता करते हैं, जैसे गधा की चिल्लाने से क्या होता है, लोगों का शांति भंग होता है ना, तो फिर ऐसे व्यक्ति क्योंकि किसी की भलाई के लिए कुछ कार्य नहीं करते हैं और बस श्रम करते रहते हैं, और इसलिए क्या होता है जब वो कुछ कविता भी करते हैं तो दूसरों का शांति जो है इससे भंग होता है। ऐसे लोग जो अपने द्वारा उत्पन्न कर्मों के भार से दबे रहते हैं, खुद ही खुद ही काम करते हैं। ऐसे कई लोग हैं, मान लीजिए उनका खाना पीना रहना रोटी कपड़ा मकान एक नौकरी से चल रहा है, फिर भी वो क्या करते हैं, ज़्यादा पैसा कमाने के लिए डबल नौकरी करते हैं। तो एक नौकरी में वो आठ घंटा देते हैं, तो दूसरा नौकरी फिर करते हैं, समय से नाइट ड्यूटी करते हैं, डे ड्यूटी करते हैं, तो आठ घंटा उसमें जाता है। तो जो सोलह घंटा उसमें दिया उसके पास बचा कितना, तो बाकी जो आठ घंटा है उसमें खाना पीना नहाना और आ, सोना इसी में निकल जाता है। तो फिर ऐसा जीवन जो है गधे का जीवन जैसा है हो जाता है। तो अपने ही उत्पन्न कर्मों के भार खुद ही काम बढ़ा लेते हैं। प्रायः यह कहते सुने जाते हैं कि उनके पास अवकाश कहाँ है कि वे जीव की अमरता के विषय में सुने। तो बोलेंगे हमारे पास समय कहाँ है, हम भागवत गीता पढ़े और जीव के बारे में सुने और ये ये सब बोलते हैं।
ऐसे मूढ़ों के लिए नश्वर भौतिक लाभ ही जीवन का सब कुछ होता है, भले ही वे अपने श्रम फल के एक अंश का भी उपभोग कर सकें। किसी लोगों का जीवन से वो इतना मेहनती होते हैं, एक्चुअली वो रात को दस बजे ऑफिस से आते हैं और तब तक बच्चे भी सो जाते हैं और सुबह सुबह उठते हैं, क्योंकि दस बजे आएंगे तो खाते पीते सोते बारह बज गया। तो मान लीजिए सुबह सुबह उठे और लेट उठे और भी बहुत सारा काम होता है। फिर वो जब नाश्ता करते हैं कई बार तो यात्रा में ऑफिस की तरफ जब निकल गए गाड़ी में या मेट्रो में या बस में ही नाश्ता कर रहे, जैसे ब्रेड टोस्ट बना लिया, खा खा के जा रहे। और लंच टाइम में वो लंच करने का समय नहीं मिला, इतना काम का बोझ था। और बाद में रात को जब वो आते हैं इतना थके हारे होता है, क्योंकि ब्रेन से ज़्यादा थका होता है ना। आजकल शारीरिक परिश्रम से ज़्यादा ब्रेन में प्रेशर है, ब्रेन में स्ट्रेस होता है, तो एंग्जाइटी बहुत होती है, बॉस डांटते हैं और लाइक that, तो उसमें इतना प्रेशर होता है, शाम को बहुत थक जाता है और थका हुआ व्यक्ति कितना खाएगा, और उनका हजम शक्ति भी इस प्रकार असर पड़ता है उसमें भी। तो उनके पास एक्चुअली उपभोग करने के लिए समय नहीं होता। मंडे टू सैटरडे वो काम करते हैं और संडे थोड़ा सा छुट्टी मिलता है तो फैमिली को भी समय देना होता है, घुमाना होता है, तो अपने लिए एक्चुअली उनके पास टाइम ही नहीं होता है। अपने लिए मतलब आत्मा के लिए, आत्मा के लिए क्या टाइम निकालना होता है हमें? भगवान के नाम जप करने के लिए टाइम निकालना होता है, भगवान के बारे में सुनने के लिए, भक्तों का संगति। तो इसलिए भक्तगण भले ही प्राइवेट कंपनी में काम करते बड़े बड़े, और बहुत भक्त लोग वैज्ञानिक हैं, कई सारे भक्तगण बहुत बड़े बड़े एंटरप्रेन्योर्स हैं, बहुत बड़ा बड़ा कंपनी चलाते हैं, बहुत आ, कोई कई सारा भक्त जो है आईएएस ऑफिसर्स है, लेकिन फिर भी जो है वो संडे को फ्री रखते हैं और वो क्या करते हैं, भगवान के मंदिर जाते हैं, भक्तों से मिलते हैं, उसी से वो रिचार्ज हो जाते हैं और रिफ्रेश हो जाते हैं और उनका जो एंग्जाइटी है सब फुर हो जाता है। इसलिए ऐसे भक्त कभी भी डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन, टेंशन में नहीं भोगते हैं। और उनका इसलिए जो कार्य का जो उनके अंदर पावर होता है ना, प्रोडक्टिविटी, वो बहुत होता है। तो इसीलिए बहुत आवश्यक है कि हम आध्यात्मिक जीवन और भौतिक जीवन जो जी रहे हैं, जो एक शरीर के लिए कार्य कर रहे हैं और आत्मा के लिए, उसमें बैलेंस बनाएं। तो हम खुद को पूछे कि हम शरीर के लिए कितना घंटा दे रहे हैं और आत्मा के लिए कितना घंटा। उसके बाद पूछे कि शरीर परमानेंट है या आत्मा परमानेंट है, फिर हमें अपने आप जो है आंसर मिल जाएगा। फिर हम आध्यात्मिक जीवन के लिए समय देने लगेंगे। कभी कभी वे लाभ के लिए रात दिन नहीं सोते, भले ही उनके आमाशय में व्रण हो जाए, अपच हो जाए, वो बिना खाए ही संतुष्ट रहते हैं। वे मायामय स्वामियों के लाभ हेतु हरनिश काम में व्यस्त रहते हैं। तो कई लोग तो इतना काम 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 रात भर सोते नहीं है, उनके पेट में अल, अल्सर हो जाता है, उनको हजम करने में मुश्किल होता है, उनको और भी बहुत सारी बीमारियां लग जाती हैं, लेकिन फिर भी वो जो भी उनके बॉस है उनको संतुष्ट करने के लिए हर्निश लगे रहते हैं और सोचते हैं कि मेरा प्रमोशन हो जाएगा और मेरा इतना पैसा मुझे सैलरी इंक्रीमेंट होगा, लेकिन वो सैलरी फिर उनके हेल्थ में ही लग जाता है। तो अपने असली स्वामी से अनभिज्ञ रहकर ये मूर्ख कर्मी माया की सेवा में व्यर्थ ही अपना समय गंवाते हैं। तो वो सोचते हैं कि ओरिजिनल बॉस जो है वो भगवान नहीं है, वो कोई मनुष्य है। लेकिन हम सबके ओरिजिनल बॉस जो है भगवान स्वयं है और इसलिए हमें भगवान की सेवा के लिए ज़रूर समय निकालना चाहिए। नहीं तो ऐसे व्यक्ति को भगवान ने मूर्ख कहा है कि माया की सेवा में व्यर्थ ही समय को नष्ट करते हैं। दुर्भाग्यता यह है कि वे कभी भी स्वामियों के परम स्वामी की शरण में नहीं जाते। मतलब कोई अगर हमारे बॉस है, स्वामी मतलब बॉस, तो उनके बॉस के भी बॉस कौन है? भगवान है। हमारे अगर कोई माता पिता है तो माता पिता के भी माता पिता भगवान स्वयं है। कोई अगर हमारे राजा है तो राजाओं के भी राजा जो है कृष्ण है, तो उनके शरण में वो लोग नहीं जाते, इसलिए उनको भगवान कहते हैं मूर्ख है। जो सुकर विष्ठा खाता है वो चीनी तथा घी से बनी मिठाइयों की परवाह नहीं करता। उसको मल ही अच्छा लगता है। ऐसे मनुष्य लोग पहले तो नदी किनारे या कहीं जंगल में ऐसे मल छोड़ते तो सुअर लोग खा के उसे खाते थे, तो उसको वही अच्छा लगता है। उसको आप मिठाई दे, घी से बनाए, <laughs> उसको इसका परवाह नहीं है। उसी प्रकार मूर्ख कर्मी इस नश्वर जगत की इंद्रियों को सुख देने वाले समाचारों को निरंतर सुनता रहता है। वो भी श्रवण करते हैं, लेकिन न्यूज़ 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 सुनते रहेंगे, न्यूज़पेपर टॉयलेट में बैठकर दो घंटा पढ़ेंगे, लेकिन भागवत गीता के लिए दो घंटा पढ़ने का समय नहीं है। भागवत गीता, ये भागवत गीता श्रवण आजकल तो ऑनलाइन कितना हरे कृष्ण टीवी है तो उसमें श्रवण कर सकते हैं, नहीं उसमें श्रवण नहीं करेंगे, लेकिन न्यूज़ वगैरह सुनेंगे बहुत। किंतु संसार को गतिशील बनाने वाली शाश्वत जीवित शक्ति प्राण के विषय में सुनने में तनिक भी समय नहीं लगाता। तो ऐसे व्यक्ति को भगवान ने इस श्लोक में कहा है कि मूर्ख है। तो हम जो है सेकंड पार्ट में दूसरा जो नराधम कहा है इस श्लोक में, इसके बारे में चर्चा करेंगे। हरे कृष्णा।